मीडिल ईस्ट में एक बार फिर से जंग के आसार बन गए हैं। जी हां, इजरायल और फिलिस्तीन ने युद्ध की घोषणा कर दी है। फिलिस्तीन आतंकियों की ओर से इजरायल पर रॉकेट दागे जाने के बाद इजरायल ने युद्ध की घोषणा कर दी। आपको बता दें कि कुछ खबरों की माने जिसमें समाचार एजेंसी एएफपी के मुताबिक शनिवार सुबह फिलिस्तीन आतंकियों ने इजरायल के कई इलाकों पर दर्जनों रॉकेट दागे, जिसमें एक महिला की मौत हो गई है, कुछ लोग घायल हैं। इस हमले के बाद से ही इजरायल ने युद्ध की घोषणा कर दी थी। इजरायल सरकार ने अपने नागरिकों को घर के अंदर रहने की सलाह दी है। हालात तनावपूर्ण बने हुए हैं। गाजा पट्टी, जिसको लेकर बहुत सालों से लड़ाई बनी हुई है, गाजा पट्टी की तरफ से इजरायल के कई रिहायशी इलाकों पर रॉकेट दागे जा रहे हैं। सब कुछ धुआं धुआं नजर आ रहा है। इजरायल की सेना ने कहा है कि हवाई हमले को लेकर अलर्ट करने वाले सायरन की आवाज आर्थिक और सांस्कृतिक राजधानी तेल अवीव तक सुनाई दे रही है। शनिवार सुबह ये बमबारी लगभग 30 मिनट तक चलती रही। इजरायल की बचाव दल मैगन डेविड एडोम ने कहा है कि दक्षिणी इजरायल में एक इमारत पर रॉकेट गिरने से 70 साल की महिला की मौत हो गई। इसके अलावा कुछ लोग मामूली रूप से घायल हैं। लेकिन फिलिस्तीन आतंकियों की ओर से इजरायल पर ऐसे समय में रॉकेट लॉन्च किया गया जब गाजा और इजरायल की अस्थिर सीमा पर हफ्तों तक तनाव का माहौल बना हुआ है। तो हालात इससे अब युद्ध जैसे हो गए हैं। फिलिस्तीन आतंकी संगठन हमास के नेता मोहम्मद डेफ ने बयान जारी करते हुए कहा कि हमास ने इजरायल के खिलाफ एक नया सैन्य अभियान शुरू किया है। इस ऑपरेशन का नाम ऑपरेशन अल अक्सा स्टॉर्म रखा गया है। डेफ के मुताबिक इस ऑपरेशन को शुरू करने के लिए हमास ने इजरायल में शनिवार सुबह करीब 5000 रॉकेट दागे हैं। अपने बयान में वो कहते हैं कि हम फैसला करते हैं कि अब बहुत हो गया, हम सभी फिलिस्तीनियों से इजरायल का सामना करने का आग्रह करते हैं। मोहम्मद डेफ को इजरायल ने कई बार मारने की कोशिश की है, लेकिन वो हर बार बच जाता है। अब ये पूरा बवाल कैसे शुरू होता है, क्यों फिलिस्तीन और इजरायल के बीच हमेशा 36 का आंकड़ा रहता है? वजह है गाजा पट्टी। गाजा पट्टी का पूरा विवाद क्या है? दरअसल गाजा पट्टी एक छोटा सा फिलिस्तीनी क्षेत्र है। ये मिस्र और इजरायल के बीच भू मध्य सागरीय तट पर स्थित है। फिलिस्तीन अरबी और बहुसंख्यक मुस्लिम बाहुल्य इलाका है। इस पर हमास द्वारा शासन किया जाता है, जो इजरायल विरोधी आतंकवादी समूह है। वो यूं क्योंकि फिलिस्तीन और कई अन्य मुस्लिम देश इजरायल को यहूदी राज्य के रूप में मानने से इनकार करते हैं। उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद जब यूएन ने फिलिस्तीन को एक यहूदी और एक अरब राज्य में बांट दिया था, जिसके बाद से फिलिस्तीन और इजरायल के बीच संघर्ष जारी है, जिसमें एक अहम मुद्दा जो इस राज्य के रूप में स्वीकार करना है, तो दूसरा गाजा पट्टी है, जो इजरायल की स्थापना के समय से ही इजरायल और दूसरे अरब देशों के बीच संघर्ष का कारण साबित हुआ है। इससे पहले भी हमने देखा था कि इजरायल और फिलिस्तीन के बीच युद्ध जैसे आसार बन गए थे। हालांकि जैसे जैसे साल बीता वैसे वैसे वहां पर शांति व्यवस्था कायम हुई, लेकिन एक बार फिर से रॉकेट लॉन्च किए गए हैं। अब देखना यह है ये युद्ध कितना और आगे बढ़ता है।